भार्गव जी, जिस तरह से अब ये लड़ाई, जिस तरह से बयान सामने आ रहे हैं, मर्यादाएं लांघी जा रही हैं, औकात का ये बयान हो, इसे कहीं से भी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। लेकिन हमेशा ये देखा गया है कि कांग्रेस ने जब भी इस तरह के बयान दिए हैं, कांग्रेस को नुकसान पहुंचा है। तो इस बारी क्या आखिरकार क्या मानते हैं आप, क्या ये सोची समझी एक रणनीति है? क्योंकि कांग्रेस ज्यादा सुर्खियों में नहीं थी इस बार विधानसभा चुनावों में, आम आदमी पार्टी की ज्यादा चर्चा हो रही थी। तो इस ये जो बयान दिया गया है, तेरी औकात मेरी औकात, इससे किसको फायदा कितना नुकसान, क्या विश्लेषण आपका?
रवि जी बिल्कुल सही बात है आपकी। इस बार जो कांग्रेस ने रणनीति की थी, हम मेरी कई कांग्रेस के बड़े दिग्गज नेता और सेंट्रल लीडर से भी बात हुई थी, वो जैसे ही चाय पे चर्चा होती है उसी की तरह वो चर्चा हुई थी ये मैनिफेस्टो होने के पहले, जैसे हर वक्त बीजेपी के नेता के साथ भी हुई है, आम आदमी के पास भी हुई थी। तो उनकी रणनीति के बारे में जब मैंने चर्चा की थी तो उनका ये कहना था कि इस बार हम कहीं पे भी हमारे सेंट्रल लीडर्स इसलिए नहीं रह रहे हैं कि सेंट्रल लीडर आने के बाद मोदी वर्सेस, क्योंकि गुजरात के अंदर उनके पास बड़ा चेहरा ऐसा है नहीं जो क्राउड पुलर हो सके, तो हम आ, हर वक्त जब सेंट्रल लीडर्स यहाँ पे दौरे पे आते हैं तो उनकी लड़ाई सीधी मोदी वर्सेस कांग्रेस हो जाती थी। तो इस बार मोदी वर्सेस कांग्रेस ना हो जाए इसके लिए वो परहेज कर रहे थे सेंट्रल लीडर्स को यहाँ पे लाने के लिए। और सेंट्रल लीडर्स, क्योंकि देखिए narendra modi और amit shah जो है वो गुजरात के ग्राउंड से जुड़े हुए हैं, तो उनके लिए गुजरात के लोगों के लिए वो लोकल फेस है, लेकिन जो बाहर से जितने भी नेता आते हैं वो उनके लिए मोदी वर्सेस कांग्रेस हो जाता है। तो उन्होंने ये पूरा एनालिसिस करके रखा हुआ था कि अगर मोदी को मोदी वर्सेस कांग्रेस होती है तो 2002 के अंदर उनको खामियाजा भुगतना पड़ा था। 2007 के अंदर एक ही सेंटेंस जो अभी बीजेपी के द्वारा, बीजेपी के प्रवक्ता ने भी कहा कि मौत के सौदागर गांधीनगर नहीं जा सकते, वो एक बयान बड़ा उनके खिलाफ गया था, क्योंकि उस समय भी मैं काफी मेरी कंपनी जो जिस कंपनी के साथ मैं काम करता था, टेलीविजन कंपनी के साथ, तो हम लोग सर्वे करते थे। गुजरात को हम तीन हिस्सों में बांट के सर्वे करते थे कि जनवरी से मार्च तक जहां पे सरकारी कर्मचारी और उनका आंदोलन होता है, मार्च से जून तक ज्ञातिवार आंदोलन होता है, उसके बाद बारिश का सीजन होता है तो बारिश कैसी रही कैसी नहीं रही, और उसके बाद फेस्टिव सीजन होता है तो बारिश अच्छी रही तो सरकार की कामगिरी कैसी है, नहीं अच्छी रही तो सरकार की कामगिरी कैसी है, और अच्छी रही तो क्या है, जिसके चलते लिक्विडिटी आती है तो सेमी अर्बन में क्या पैसा आता है, सेमी अर्बन से अर्बन में क्या पैसा आता है, और व्यापारी वर्ग कितना खुश होता है, मध्यम वर्ग कितना खुश रहता है, तो इसके ऊपर से एक ओवरऑल पिक्चर खड़ा होता है।
जी।
तो ये पिक्चर को माइन्यूटली अगर देखा जाए तो 2007 के अंदर मौत का सौदागर जो सेंटेंस आया, उसके बाद जो स्विंग आया है बीजेपी को, तो वो साढ़े सात प्रतिशत का वोट का स्विंग आया और काफी हद तक उनको फायदा हुआ। उसके बाद 2012 के अंदर यही लड़ाई ढूंढियो राक्षस, गुजराती में जिसको बोलता है कि डेविल, डेविल इंग्लिश में जिसको डेविल बोलता है, बोलते हैं, और गुजराती में उसको ढूंढियो राक्षस, ये शब्द का प्रयोग कांग्रेस के द्वारा किया गया, जिसको काफी बीजेपी ने हद तक भुनाया था। 2014 की अगर बात की जाए तो चाय वाला शब्द यूज किया गया था मणिशंकर अय्यर के द्वारा, तो जिसका उपयोग किया चाय पे चर्चा के नाम पे पूरा प्रचार किया गया 2014 में। 2017 के अंदर नीच कहा गया तो उसका उपयोग किया गया। तो इन सब चीजों को इस बार कांग्रेस ने माइन्यूटली देखा था और वो परहेज कर रहे थे इस लड़ाई के अंदर, इसलिए ग्राउंड पे कहीं दिख नहीं रहे थे। वो लोकल इश्यू को लेके गांव-गांव और छोटी-छोटी जगह पे जा रहे थे। लेकिन उनके ये जो प्लान है उसके अंदर ये Madhusudan Mistry ने पूरी सेंध मारी है और ये बयान काफी हद तक उनको मुश्किल में ला सकता है, क्योंकि आप याद कीजिए थोड़े दिन पहले narendra modi ने खुद ने अपनी रैली के अंदर कहा था कि इस बार कांग्रेस साइलेंट है, हम हल्के में उसको नहीं ले सकते हैं, क्योंकि ये कांग्रेस ने बार-बार इतने इलेक्शन में जो गलती की है वो गलती को फिर से एक बार दोहराया है। और वो स्विंग जो अभी तक वो जो मेरे दो सर्वे हुए हैं, पर्सनल जो सर्वे मैंने किए हैं, उसके अंदर ए, स्विंग के अंदर एक प्रतिशत का वोट जो स्विंग जा रहा था, लेकिन अब इस गाली को किस तरह से बुनाते हैं तो ये 20 दिन के अंदर वो स्विंग कितना चेंज होता है वो भी एक देखने की चीज रहेगी।
ठीक ठीक है।